हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल studyonly में। दोस्तों एक बार फिर हम आप सभी के लिए लेकर आ गए हैं आईजीसी यानी कि Indira Gandhi centre for atomic research centre recruitment 2024 का नोटिफिकेशन। इसके लिए क्वालिफिकेशन की बात करें तो आपके पास क्वालिफिकेशन में टेंथ पास, साथ ही अगर आईटीआई आपने पास किया है तो आप इस पोस्ट को अप्लाई कर सकते हैं। इसका जो ऑनलाइन फॉर्म है साथियों वो स्टार्ट हो चुका है और फॉर्म की जो लास्ट डेट रखी है वो तेरह अक्टूबर तक रखी गई है, यानी कि तेरह अक्टूबर तक आप इसका फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। इसमें टोटल पदों की बात करें तो एक सौ अंठानवे इसमें पोस्ट रखी गई हैं। और दोस्तों इसमें बाकी क्राइटेरिया जैसे कि एज लिमिट क्या रखी गई है, फॉर्म की फीस कितनी रखी गई है, वैकेंसी कितनी है, ये सारी जानकारी हम आपको इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप बताएंगे। बस आप लोग हमारे साथ वीडियो के अंत तक बने रहिए। और हाँ दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कर लीजिए, क्योंकि हम आप लोग के लिए ऐसे ही गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड अपडेटेड वीडियो लेकर आते रहते हैं। तो आइए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो दोस्तों हम सबसे पहले इसका नोटिफिकेशन देख लेते हैं। Government of India, department of atomic energy, Indira Gandhi centre for atomic research recruitment section के तहत यह नोटिफिकेशन जारी किया गया है। और हाँ दोस्तों, अगर आपको नोटिफिकेशन पढ़ना है तो हमारे जो Telegram Channel है जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, वहाँ से Telegram Channel ज्वाइन करके आप प्रॉपर एक एक चीज़ की जानकारी प्राप्त कर सकते हैं और पढ़ सकते हैं नोटिफिकेशन। और साथ ही जो भी latest government job related updated notification और बाकी जानकारियाँ जारी की जाती हैं वो हमारे द्वारा वहीं Telegram Channel पर डाल दी जाती हैं, तो आप लोग वहाँ Telegram Channel जरूर ज्वाइन कर लीजिए। फिर दोस्तों इसके बाद हम आगे देख लेते हैं engagement of trade apprentices under apprentices act 1961 के तहत नोटिफिकेशन जारी किया गया है, जो कि दोस्तों इसमें आगे है। इसका फॉर्म की जो स्टार्टिंग की डेट है वो डेट स्टार्ट हो चुकी है, चौदह सितंबर से इसका ऑनलाइन फॉर्म स्टार्ट हो चुका है। फॉर्म की जो लास्ट डेट है वो तेरह अक्टूबर तक रखी गई है, यानी कि तेरह अक्टूबर तक आप इसका फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। फिर दोस्तों इसमें आगे है Indira Gandhi centre for atomic research IGCAR, a research and development centre under the department of atomic energy government of India is inviting application through online portal for the engagement of ITI trade apprentices under the apprentices act 1961। और साथ ही IGCAR के द्वारा ITI trade apprentices यानी कि दोस्तों एप्लीकेशन इनवाइट किया जा रहा है ऑनलाइन, जो कि ITI trade वालों के लिए है। फिर दोस्तों इसमें आगे हम देख लेते हैं ट्रेड डिसिप्लिन क्या रखा गया है, रिक्रूटमेंट्स कितनी किस ट्रेड के लिए रखी गई है और साथ ही अमाउंट स्टीपेंड आपको कितना दिया जाएगा और एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या रखा गया है वो हम इसमें देख लेते हैं। नीचे सारा चीज़ यहाँ दिया गया है। तो सबसे पहली है फिटर के वालों के लिए, इसमें टोटल पदों की संख्या देखिए फोर्टी सिक्स पोस्ट रखी गई है। स्टीपेंड की बात करें दोस्तों तो इसमें आठ हज़ार पचास रुपये इसमें पर मंथ आपको दिया जाएगा, जो दो साल का रहेगा। इसमें आपका जो टाइम है वो टाइम ड्यूरेशन वो दो साल का रहेगा। और इसमें फिटर के लिए इसमें आपके पास क्वालिफिकेशन की बात करें तो ट्रेड जो है फिटर से आपके पास आईटीआई होना चाहिए, तो आप इस पोस्ट को अप्लाई कर सकते हैं। फिर अगली जो पोस्ट है टर्नर की पोस्ट है, इसमें सात पोस्ट रखी गई हैं और दोस्तों इसमें टर्नर से आपके पास आईटीआई होना चाहिए। अगली जो पोस्ट है मशीनिस्ट की है, इसमें दस पोस्ट रखी गई है, इसमें मशीनिस्ट से आपके पास ग्राइंडर मशीनिस्ट से आईटीआई होना चाहिए, तो आप इस पोस्ट को अप्लाई कर सकते हैं। फिर अगली जो पोस्ट है इलेक्ट्रीशियन की है, इसमें बाईस पद रखे गए हैं। इसमें साथियों इलेक्ट्रीशियन वायरमैन से आपके पास आईटीआई होना चाहिए। फिर अगली जो पोस्ट है मैकेनिकल मैकेनिक टूल मेंटेनेंस से है, इसमें एक पोस्ट रखी गई है और इसके लिए आईटीआई आपके पास होना चाहिए मैकेनिकल मैकेनिक टूल मेंटेनेंस से। फिर अगली जो पोस्ट है इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक की है, इसमें टोटल पदों की संख्या दोस्तों पंद्रह रखी गई है और इसमें आपके पास क्वालिफिकेशन की बात करें तो इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक से आईटीआई होना चाहिए। फिर अगली पोस्ट है इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक की, इसमें अठारह पोस्ट रखी गई हैं। इसके लिए क्वालिफिकेशन की बात करें तो इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक से आपके पास आईटीआई होना चाहिए। फिर अगली जो पोस्ट है ड्राफ्ट मैकेनिकल के लिए है, इसमें बारह पोस्ट रखी गई हैं। इसमें आपके पास ड्राफ्टमैन मैकेनिकल से आपके पास आईटीआई होना चाहिए। फिर दोस्तों इसमें अगली जो पोस्ट है mechanic refrigeration and air conditioning की जो पोस्ट है, टोटल पदों की संख्या इसमें नौ रखी गई है। इसके लिए क्वालिफिकेशन आपके पास मैकेनिक रेफ्रिजरेशन एंड कंडीशनिंग में आपके पास आईटीआई होना चाहिए। फिर दोस्तों इसमें अगली जो पोस्ट है प्रोसेस प्लांट ऑपरेटर की पोस्ट है, इसमें टोटल पदों की संख्या बारह रखी गई है और इसमें क्वालिफिकेशन की बात करें process plant maintenance operator chemical plant में आपके पास आईटीआई होना चाहिए। इसके लिए साथ ही आपके पास जो स्टीपेंड यानी सैलरी मंथ पर मंथ दिया जाएगा सतहत्तर सौ रुपये पर मंथ इसमें रहेगा, क्योंकि ये एक साल का ड्यूरेशन, टाइम ड्यूरेशन जो रहेगा ये इसमें एक साल का रहेगा। फिर अगली जो पोस्ट है कारपेंटर की, इसमें चार पोस्ट रखी गई हैं और इसके लिए कारपेंटर से आपके पास आईटीआई होना चाहिए। फिर अगली जो पोस्ट है मेसन की है, सिविल मिस्त्री की है, तो इसमें दोस्तों आपके पास चार पोस्ट रखी गई है। इसमें आपके पास क्वालिफिकेशन मेसन बिल्डिंग कंस्ट्रक्टर से आईटीआई का अगर ट्रेड से आप आपके पास आईटीआई है तो आप इस पोस्ट को अप्लाई कर सकते हैं। अगली जो पोस्ट है प्लम्बर की है, इसमें दो पोस्ट रखी गई हैं, इसमें आपके पास प्लम्बर ट्रेड से आईटीआई होना चाहिए। फिर दोस्तों अगली जो पोस्ट है वेल्डर गैस इलेक्ट्रिक की है, इसमें चौदह पोस्ट रखी गई हैं, इसमें आपके पास आईटीआई वेल्डर से होना चाहिए ट्रेड से। फिर इसमें अगली जो पोस्ट है हॉर्टिकल्चर असिस्टेंट की है, इसमें तीन पोस्ट रखी गई हैं, इसमें आपके पास आईटीआई हॉर्टिकल्चर से होना चाहिए। फिर जो अगली पोस्ट है पासा programming and system administration assistant की है, इसमें टोटल पदों की संख्या उन्नीस है। इसमें आपके पास क्वालिफिकेशन की बात करें तो computer operator and programming assistant से आपके पास आईटीआई हो तो आप इस पोस्ट को अप्लाई कर सकते हैं। बाकी दोस्तों इसमें टोटल पदों की संख्या की बात करें तो एक सौ अंठानवे इसमें पद रखे गए हैं। टोटल सीट्स की बात करें तो एक सौ अंठानवे पोस्ट हैं, जिसमें एससी के लिए उनतीस पोस्ट, एसटी के लिए चौदह पोस्ट, ओबीसी की एनसीएल के लिए तिरपन पोस्ट, ईडब्ल्यूएस के लिए उन्नीस पोस्ट और वहीं जनरल कैटेगरी के लिए तिरासी पोस्ट रखे गए हैं। फिर उसके बाद इसमें आगे देख लेते हैं दोस्तों ट्रेनिंग आपका कहाँ होगा, तो प्लेस ऑफ ट्रेनिंग जो दिया गया है Indira Gandhi centre of atomic research Kalpakkam, Chengalpattu district Tamil Nadu में आपकी ट्रेनिंग इसमें दी जाएगी। फिर इसमें पीरियड ऑफ ट्रेनिंग की बात करें तो एक साल, कुछ पोस्ट के लिए साथियों ऊपर हमने बताया है कि एक साल की ट्रेनिंग है और कुछ पोस्ट के लिए दो साल की ट्रेनिंग रखी गई है। एज लिमिट की बात करें तो आपका जो मिनिमम एज है अठारह साल होनी चाहिए और जो मैक्सिमम एज है ट्वेंटी फोर चौबीस साल रखी गई है। वो भी इसमें दोस्तों तेरह दस दो हज़ार चौबीस तक आपके पास मिनिमम एज अठारह साल होनी चाहिए और मैक्सिमम जो एज है चौबीस साल होनी चाहिए।
फिर दोस्तों एज रिलैक्सेशन में S T S C O B C को एज रिलैक्सेशन भी दिया जाएगा, जिसमें ओ बी सी को ओ बी सी कैंडिडेट जो हैं उनको तीन साल का एज में रिलैक्सेशन दिया जाएगा और वहीं एस टी एस सी जो कैंडिडेट्स हैं उनको पाँच साल का एज में रिलैक्सेशन दिया जाएगा। और बाकी इसमें दिव्यांगजन जो हैं उनको दस साल की एज में रिलैक्सेशन भी दिया जाएगा। इसमें जनरल कैंडिडेट को दस साल की, वहीं ओबीसी कैंडिडेट्स जो दिव्यांग हैं उनको तेरह साल का और एस टी एस सी जो कैंडिडेट्स हैं दिव्यांग उनको पंद्रह साल का एज में रिलैक्सेशन दिया जाएगा। फिर दोस्तों इसमें आगे है अमाउंट ऑफ स्टेपेंड, ये हमने आपको बता ही दिया कि जिन लोग को दो साल का ट्रेनिंग पीरियड रहेगा, टाइम ड्यूरेशन जिनका है उनको आठ हज़ार पचास रुपये पर मंथ दिया जाएगा। वहीं जिनका एक साल का ट्रेनिंग ड्यूरेशन रहेगा उनको सतहत्तर सौ रुपये, सात हज़ार सात सौ रुपये पर मंथ इसमें दिया जाएगा। उसके बाद दोस्तों इसमें आगे है सिलेक्शन प्रोसीजर क्या रहेगी वो हम देख लेते हैं। Application will be shortlisted on the following basis, यानी कि नीचे दिया गया है किस बेस पे आपका शॉर्टलिस्ट आपको किया जाएगा। तो यहाँ दिया गया है सबसे पहले candidate should possess ITI certificate in respective trade as mentioned in the table page one. फिर दोस्तों इसमें आगे है the candidates will be shortlist for training on the basis of marks obtain in their ITI course, यानी कि आपके आईटीआई कोर्स में आपका कितना मार्क्स है उस हिसाब से आपको शॉर्टलिस्ट किया जाएगा, जित-, जिसका ज़्यादा मार्क्स रहेगा उसका चांस ज़्यादा रहेगा। फिर दोस्तों इसमें आगे है in case of tie in the percentage of ITI marks candidates with higher percentage obtain in tenth eighth standard, यानी कि दोस्तों अगर किसी भी दो कैंडिडेट्स का टाई हो गया, यानी कि मार्क्स समान हो गए आईटीआई में, जैसे कि एट्टी एट्टी दोनों के हो गए, तो उसमें फिर आपका एट्थ और टेंथ में जिसके मार्क्स ज़्यादा रहेंगे उस, उसको शॉर्टलिस्ट किया जाएगा। उसके बाद दोस्तों इसमें आगे in case of tie of the marks of tenth tenth eighth, यानी कि अगर इन केस आपके पास एट्थ टेंथ का भी मार्क्स सेम हो गया, टाई हो गया, तो फिर दोस्तों उनको कंसीडर किया जाएगा जिनकी एज लिमिट इन जिनकी एज ज़्यादा होगी, ठीक है। फिर दोस्तों इसमें आगे selected list for each trade will be published on IGCAR website, जो भी सेलेक्ट किए जाएंगे कैंडिडेट, जो लिस्ट है वो पब्लिश की जाएगी IGCAR की वेबसाइट पर, जो कि यहाँ वेबसाइट दिया गया है W W W dot I G C A R dot G O V dot in. इसका लिंक आपको हम वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा देंगे, वहाँ से आप लोग फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। फिर दोस्तों इसके बाद आगे है all the candidate shortlisted are required to appear for documents verification failing which their candidate shall be deemed to be cancelled, यानी कि सभी जो लोग शॉर्ट लिस्ट किए जाएंगे तो उनको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाना है। जो लोग डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में उपस्थित नहीं होंगे उनका जो फॉर्म है वो कैंसिल कर दिया जाएगा। फिर दोस्तों इसमें आगे all pertaining to recruitment process will only be published in IGCAR website, यानी कि दोस्तों बाकी रिक्रूटमेंट प्रोसेस के बारे में सारी जानकारी आपको इसी की website W W W dot I G C A R dot G O V dot in के माध्यम से ही प्रोवाइड कराई जाएगी। फिर दोस्तों इसमें आगे जनरल इंस्ट्रक्शन दिया गया है तो वो हम बता देते हैं इसमें क्या दिया गया है। तो रीड the detail data, यानी कि आप फॉर्म अप्लाई करने से पहले आपको सारा नोटिफिकेशन पूरी तरह से कंप्लीट पढ़ना है, फिर उसके बाद आपको फॉर्म अप्लाई करना है। फिर दोस्तों इसमें आगे candidate should submit online application for one trade only, यानी कि आप केवल और केवल एक ट्रेड से ही अपना फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों इसमें आगे the applicants who have already undergone, currently undergoing apprenticeship training जो लोग ऑलरेडी कहीं से अपना अप्रेंटिसशिप की ट्रेनिंग उनकी चल रही है तो वो लोग इस फॉर्म को अप्लाई नहीं कर सकते, ना ही वो लोग इस फॉर्म के लिए एलिजिबल हैं। ठीक है साथियों, फिर उसके बाद आगे है सिलेक्टेड कैंडिडेट should submit वो, फिर उसके बाद इसमें आगे selected candidate should submit police verification certificate from local police station in eight of document, यानी कि जब आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा, तो आपको वेरिफिकेशन जो है नियरेस्ट जो पुलिस स्टेशन है वहाँ से भी आपको अपना वेरिफिकेशन करवाना रहेगा, वो भी डॉक्यूमेंट आपको लेके आना है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के। तो हम इसको आगे देख लेते हैं, इसका फॉर्म आपको कैसे अप्लाई करना है। तो how to apply online, तो eligible and interested candidates are required to register in the web portal, जो कि वेब पोर्टल यहाँ दिया गया है W W W dot apprenticeship India dot G O V dot in. सबसे पहले आपको इस पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन करना है, इसके माध्यम से आपको फॉर्म अप्लाई करना है। For enrolment as apprentices the application will not be accepted without registration, यानी जो लोग इस पर रजिस्ट्रेशन नहीं किए रहेंगे उनका फॉर्म जो है वो एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। फिर दोस्तों इसमें इसके बाद आपके पास इसमें जब आप रजिस्ट्रेशन करेंगे तो आपके पास जो ये रजिस्ट्रेशन नंबर दिया जाएगा, इसके माध्यम से ही आप फॉर्म अपना अप्लाई कर सकते हैं। उसका दोस्तों इसमें आगे दिया है candidates have to mandatory complete their Aadhaar e K Y C, जो भी कैंडिडेट्स हैं उनका कंप्लीट ई ई के ई के वाई सी जो है आधार का वो होना चाहिए, तभी आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। Verification of their enrolment in W W W apprenticeship dot G O V dot in portal and shall provide details of registered email I D and number while registered on E K Y C in their application. दोस्तों इस पर रजिस्ट्रेशन करते वक्त आपका आधार का जो ई के वाई सी वो होना चाहिए, साथ ही आपका आधार से मोबाइल नंबर जो है वो लिंक होना चाहिए। फिर दोस्तों इसमें आगे application shall be submitted only through online mode, यानी कि आप इसका जो एप्लीकेशन है वो केवल और केवल ऑनलाइन माध्यम से ही सबमिट कर सकते हैं। फिर दोस्तों इसमें आगे facility for submission of online application will be available from चौदह नौ दो हज़ार चौबीस, यानी कि इसका जो ऑनलाइन फॉर्म है चौदह सितंबर 2024 से स्टार्ट हो जाएगा और फॉर्म की जो लास्ट डेट है तेरह अक्टूबर 2024 तक रखी गई है। और इसका जो फॉर्म है दोस्तों आपको W W W dot I G C A R dot G O V dot in के माध्यम से अप्लाई करना है। उसका दोस्तों इसमें हम आगे देख लेते हैं क्या दिया गया है। आगे है before filling the application form candidate should keep ready the following scan documents, यानी कि फॉर्म अप्लाई करने से पहले आपको ये सारे डॉक्यूमेंट स्कैन करके भी लगाना है पीडीएफ फॉर्मेट में। यहाँ दिया गया है कास्ट सर्टिफिकेट आपको सबसे पहले, जिसकी साइज आपकी जो मैक्सिमम है तो एक एमबी से ज़्यादा की नहीं होनी चाहिए, ठीक है। उसके बाद इसमें एट्थ की मार्कशीट आपकी हो या टेंथ की मार्कशीट हो, applica-, applicable I T I trade certificate, N C V T, S C V T, semester wise marksheet and consolidated marksheet should be scanned as a single P D F size और P D F should be limited पाँच एम बी। यानी कि दोस्तों ये जो मार्कशीट है इनको सारी मार्कशीट को आप एक पीडीएफ में कंप्लीट बना के आपको फिर पाँच एम बी की मैक्सिमम होनी चाहिए, उसको एक साथ अपलोड करना है, ठीक है। सभी सेमेस्टर वाइज जो आईटीआई की है वो, साथ ही एट्थ एंड टेंथ की जो मार्कशीट है, और साथ ही एनसीवीटी और एससीवीटी की जो सर्टिफिकेट है, इन सभी को एक साथ एक पीडीएफ में अटैच करके आपको फिर आपको पाँच एमबी तक इसकी जो साइज है वो आपको इसका तब आपको इसको अपलोड करना है। ठीक है दोस्तों। दोस्तों इसमें आगे registered email ID and mobile number mandatory, आपको इसमें आपकी ईमेल आईडी और जो मोबाइल नंबर है वो रजिस्टर करना ही है, मैंडेटरी है। Submitted application online and shall be kept active till the completion of apprenticeship training. IGCAR will send all correspondence to the registered email ID, यानी कि दोस्तों जो भी IGCAR के द्वारा आपको जानकारी सेंड की जाएगी वो आपके मेल और मोबाइल नंबर पर की जाएगी, तो आपको अपना मेल और मोबाइल नंबर डालना अनिवार्य है। फिर दोस्तों इसके बाद इसमें आगे हम देख लेते हैं क्या दिया गया है। कंप्लीट पर्टिकुलर विदाउट अपलोडिंग, यानी कि दोस्तों अगर आपने अपने डॉक्यूमेंट जो भी इन्होंने मांगा है वो अपलोड नहीं करते हैं तो आपका जो फॉर्म है इनकम्प्लीट माना जाएगा और रिजेक्ट कर दिया जाएगा। फिर आगे selected candidates will be provided with hostel, यानी कि इसमें आपको हॉस्टल एकोमोडेशन ऑन चार्जेबल जो कि रहेगा वो भी प्रोवाइड किया जाएगा। फिर दोस्तों इसमें आगे दिया गया candidates are required to bring the print out of the online application form along with the following documents original and one set. आपके सारे डॉक्यूमेंट जो ओरिजिनल होना चाहिए, साथ ही उसका एक सेट जो है सेल्फ अटेस्टेड फोटोकॉपीज होनी चाहिए आपके पास। At the time of document verification, document verification के टाइम की बात कर रहे हैं तो इसमें क्या क्या डॉक्यूमेंट आपके पास होना चाहिए वो यहाँ सबसे पहले मेंशन है, तो हम आपको बता देते हैं। सबसे पहले online application form sign and pasted with recent passport size photograph, सबसे पहले आपका एप्लीकेशन फॉर्म जो है वो होना चाहिए, साथ ही रिसेंट की पासपोर्ट साइज की फ़ोटो होनी चाहिए कम से कम चार। फिर दोस्तों इसमें आगे है police verification certificate from the local police station, ये भी आपके पास होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद इसमें आगे डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट यानी एस एस सी टेंथ का जो मार्कशीट है वो होना चाहिए आपके पास। फिर एट्थ एंड टेंथ स्टैंडर्ड की मार्कशीट का प्रिंट आउट और साथ ही I T I course का प्रिंट आउट और साथ ही ओरिजिनल भी आपके पास होना चाहिए। फिर आगे I T I trade certificates N C V T S C V T with year wise mark sheet and consolidated marksheet, ये भी फाइनल मार्कशीट और जो ट्रेड और जो सेमेस्टर वाइज मार्कशीट है वो सारी मार्कशीट भी आपके पास होना चाहिए और साथ ही सभी की एक एक प्रति फोटोकॉपी भी आपके पास होना चाहिए। फिर आगे इसमें community certificate in the prescribed format S C S T O B C N C L जिस भी कैटेगरी से हैं तो ये भी कैटेगरी वाइज आप मतलब कास्ट सर्टिफिकेट जो होता है वो भी आपके पास होना चाहिए। फिर आगे ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट है तो ई डब्ल्यू एस का सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए। P W B D candidate हैं तो आपके पास इसका भी सर्टिफिकेट होना चाहिए। फिर सेविंग बैंक अकाउंट का आपके पास बैंक अकाउंट होना चाहिए, उसका आपके पास फोटो कॉपी और आपका मेन जो पासबुक की फ़ोटो मेन जो पासबुक है वो भी आपके पास होनी चाहिए। फिर इसमें आधार कार्ड होना चाहिए आपके पास, उसकी फोटो कॉपी, पैन कार्ड उसकी भी फोटो। इसमें आगे है confirmation copy of apprentices registration through apprentices portal, यानी कि दोस्तों अप्रेंटिसेस पे जो पोर्टल पे आप रजिस्ट्रेशन करेंगे उसकी भी आपको एक प्रति निकाल के प्रिंट निकाल के उसकी भी कॉपी यहाँ चाहिए, ठीक है। तो ये सारे डॉक्यूमेंट आपके होने चाहिए ओरिजिनल भी और साथ ही इसके सभी की एक एक प्रति फोटो कॉपी भी होनी चाहिए सेल्फ अटेस्टेड।
जब आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो तब आपको इसकी आवश्यकता पड़ेगी। फिर दोस्तों इसमें आगे बताया गया no T A D A will be paid for attending document, यानी कि आपको कोई भी टी ए डी ए नहीं दिया जाएगा जब आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जाएंगे। और साथ ही दोस्तों इसमें आगे दिया गया in case of any dispute the decision, तो अगर किसी प्रकार का कुछ डिस्प्यूट हो जाता है तो उसके कारण डिसीजन IGCAR जो है वो फाइनल करेगा। तो इस प्रकार से दोस्तों आप इसका फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। और हाँ दोस्तों, अगर हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कर लीजिए, क्योंकि हम आप लोग के लिए ऐसे ही गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड अपडेटेड वीडियो लेकर आते रहते हैं। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।